नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GS study point पे। आज हम भौतिक विज्ञान के एक महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं और आज का टॉपिक क्या है, भू-चुंबकत्व, यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं GEO-MAGNETISM. तो आपके सिलेबस में दे रखा है छत्तीसगढ़ एसीएफ में सीधा सीधा भू-चुंबकत्व के बारे में, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। यहाँ से एक से दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो पहला यहाँ पर महत्वपूर्ण बिंदु को देख लेते हैं। देखिए, पृथ्वी जो होती है तो पृथ्वी का क्या है, अपना खुद का एक क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है। तो इसी को क्या बोलते हैं, भू-चुंबकत्व, यानी कि पृथ्वी के चुंबकीय गुण हैं उसी को क्या बोलते हैं, भू-चुंबकत्व, GEO-MAGNETISM. तो ये नॉर्थ पोल हो जाएगा आपका, ये साउथ पोल हो जाएगा। तो यहाँ से संबंधित जो है कुछ महत्वपूर्ण जो फैक्ट बिंदु हैं आपको वो पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में उन्हीं से ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो उन्हीं फैक्ट बिंदु को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है इसकी सतह पर भिन्न स्थानों पर भिन्न होती है। तो पहला फैक्ट तो हमको ये पता चल गया कि पृथ्वी का जो चुंबकीय क्षेत्र है वो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होता है, पर इसका जो मान होता है, इसकी जो वैल्यू होती है वो दस की घात माइनस पाँच टी की कोटि का होता है। टी का मतलब यहाँ पे टेस्ला होता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी, कोई भी चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता होती है किसमें नापी जाती है, वो टेस्ला में नापी जाती है। फिर दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु क्या निकला यहाँ से, पृथ्वी के जो चुंबकीय क्षेत्र का कारण क्या है यह बहुत स्पष्ट नहीं है, यानी कि विभिन्न समय पे जो है अनेक विज्ञानों वैज्ञानिकों ने अपनी अपनी संकल्पनाएं प्रस्तुत की हैं, लेकिन अभी तक बिल्कुल स्पष्ट नहीं हो पाया है कि पृथ्वी के भीतर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो क्यों है। वर्तमान में यह माना जाता है कि पृथ्वी का जो चुंबकीय क्षेत्र है इसके बाह्य क्रोड यानी बाहरी जो क्रोड होता है के धात्विक तरलों की संवाहक गति के कारण उत्पन्न विद्युत धाराओं के परिणाम स्वरूप अस्तित्व में आता है और इसको बोलते क्या है, डायनेमो प्रभाव भी कहा जाता है। तो वर्तमान समय में जो अवधारणा चली आ रही है, बनी हुई है कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण क्या है, तो यही है कि जो पृथ्वी है उसमें क्या आपको पता है, पृथ्वी जो है विभिन्न लेयर में पाई जाती है। तो अंदर का जो भाग है वो ठोस एकदम है, इसको बोलते हैं कोर, और इसके कोर का जो बाहरी भाग है, बाह्य भाग है, वो क्या है, लिक्विड भाग, लिक्विड अवस्था में होता है। इसमें होता है क्या, निकिल होता है मुख्य रूप से, प्लस क्या होता है, आयरन यानी एफई होता है। तो निकिल और एफई जो है लिक्विड फॉर्म में इसमें पाए जाते हैं और जिसके कारण संवाह, संवाहन, संवाहक गति के कारण जो है इसमें विद्युत धाराओं, धाराएं उत्पन्न होती हैं, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है, और जिसके कारण क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण हो जाता है। तो हमको ये पता होना चाहिए कि चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण क्यों होता है। फिर देखिए आगे क्या दे रखा है, अगला आपको दे रखा है दिक्पात कोण। तो दिक्पात कोण क्या होता है ये हमको पता होना चाहिए। तो दिक्पात कोण क्या होता है, किसी स्थान पर जो भौगोलिक यामोत्तर तथा चुंबकीय यामोत्तर के बीच के कोण को क्या बोलते हैं, दिक्पात कोण कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे भौगोलिक यामोत्तर क्या होता है, तो भौगोलिक यामोत्तर का मतलब ये हुआ, देखिए पृथ्वी मान लो ऐसे है, ठीक है, तो ये जो इसका ये ऐसे एक्सिस होता है, ये भौगोलिक यामोत्तर कहलाता है, यानी कि नॉर्थ इसको मानते हैं, इसको साउथ मानते हैं, तो ये इसको क्या बोलते हैं, भौगोलिक यामोत्तर। लेकिन जो आप इसका मतलब ये नहीं कि जो हम जो चुंबकीय क्षेत्र है वो यहाँ पे है, ऐसा नहीं है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र थोड़ा हट के है, यहाँ पे ऐसे है, यानी कि ये ऐसे एंगल बनाएगा। तो जो आपका चुंबकीय यामोत्तर है वो ये है, यानी कि यहाँ पे नॉर्थ पोल होना चाहिए और यहाँ पे साउथ पोल होना चाहिए। तो अब देखिए आपको यहाँ पे एक बीच में एंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा, ये ये जो एंगल बनता है इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं दिक्पात कोण। तो आप समझ गए होंगे जो भौगोलिक यामोत्तर है, यानी कि जो रियल में होना चाहिए था, नॉर्थ पोल ये होना चाहिए और साउथ पोल ये होना चाहिए, लेकिन जो चुंबकीय सुई होती है वो उसको कभी भी आप स्वतंत्र रूप से जब छोड़ेंगे तो इस रूप में जो है, इस रूप एंगल में जो है वो स्थिर होगी, यानी नॉर्थ उसके लिए होगा और साउथ उसके लिए होगा। तो ये जो अंतर आता है, यानी होना ये चाहिए था लेकिन है ये वास्तव में क्यों, क्योंकि जो चुंबकीय क्षेत्र के ये जो ध्रुव हैं, ये जो ध्रुव हैं नॉर्थ ध्रुव यानी कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ये समय के साथ परिवर्तित होते रहते हैं, यानी कि इनकी जो स्थिति होती है वो समय के साथ परिवर्तित होती रहती है। और 10 लाख वर्षों में जो है ये 10 लाख वर्षों में जो है लगभग अप्रोक्सीमेट ये नॉर्थ पोल है वो साउथ पोल में कन्वर्ट हो जाएगा और साउथ पोल है वो नॉर्थ पोल में कन्वर्ट हो जाता है। तो हालांकि ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको बता दिया है। यहाँ पे आपको बस ये आपको पता होना चाहिए था कि दिक को दिक्पात कोण क्या होता है। तो दिक्पात कोण क्या होता है, जो भौगोलिक यामोत्तर होता है और जो रियल में जो चुंबकीय यामोत्तर है उनके बीच का जो एंगल होता है उसी को ही क्या बोलते हैं, दिक्पात कोण बोलते हैं। ठीक है, अगला क्या है, नमन कोण। अब नमन कोण क्या होता है, ये देखिए पृथ्वी मान लो ये है, ठीक है, तो इसका मान लो इक्वेटर भाग ये हो गया, ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। अब देखिए पृथ्वी है, तो अगर चुंबक को हम यहाँ पे लेकर कैसे रखते हैं, चुंबक एक है ये हमारे पास, तो इसको यहाँ पर रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इधर आपका क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, इधर नॉर्थ हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम इसको थोड़ा दूर पे यहाँ पे अगर यानी कि जो नॉर्थ पोल आपका है उसके नज़दीक लेकर के आते हैं तो क्या होगा, ये इसका जो साउथ पोल होगा वो ज़्यादा झुक जाएगा इसकी ओर। ठीक है, यानी कि यहाँ पे तो ये ये इसके जो यहाँ पे सरफेस है उसके तो यहाँ पे पैरेलल है ये, लेकिन जब यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पे सरफेस के जो है ये इधर झुक जाएगा, सरफेस की तरफ ज़्यादा झुक जाएगा, साउथ का जो होगा ये नॉर्थ का होगा जो उठ जाएगा। लेकिन अगर हम इसको हम सपोज that हम इसको कहाँ पे लेके जाते हैं, इसको हम लेके जाते हैं, हम इसको पोल पे लेके जाते हैं, मान लो पोल पे लेके गए हम। अब पोल पे अगर लेके जाते हैं तो अब क्या होगा, चुंबक जो होगा ये नॉर्थ पोल आपका है ये, ठीक है, और ये चुंबक जो होगा ये ऐसे खड़ा हो जाएगा एकदम, यहाँ पे एकदम खड़ा हो जाएगा और इसका नॉर्थ पोल ये होगा और चुंबक का साउथ पोल ये होगा जो इसके, इससे एकदम बिल्कुल चिपक जाएगा धरातल से। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखिए यहाँ पे नॉर्थ पोल पे नॉर्थ पोल ज़्यादा स्ट्रांग है तो ऐसे में क्या होगा, साउथ जो उसका नॉर्थ होगा और चुंबक का साउथ आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे ना, चिपक जाएंगे ना, क्योंकि जो विपरीत ध्रुव होते हैं वो आपस में क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, और जो सेम ध्रुव होते हैं वो क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो यहाँ पे विपरीत ध्रुव है, यहाँ पे साउथ है, यहाँ पे नॉर्थ है, तो ये आपस में ऐसे होगा। तो ये जो चुंबक यहाँ पे ऐसे पैरेलल है इसके इक्वेटर के लगभग, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो एकदम लंबावत हो जाएगा, यानी कि 90 डिग्री के एंगल पे खड़ा हो जाएगा एकदम। तो यही नमन कोण होता है, यानी कि अलग-अलग स्थानों पे जो है चुंबक और जो पृथ्वी के जो चुंबकीय क्षेत्र के बीच जो एंगल बनता है उसके, उसको ही क्या बोलते हैं, नमन कोण कहते हैं। ऐसे ही अगर मान लो हम इस चुंबक को इधर की ओर लेके जाते हैं तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे जब लेकर के आएंगे तो यहाँ पे ये जो साउथ पोल पे जब जाएगा तो ये एकदम चुंबक ऐसे खड़ा हो जाएगा और इसका जो साउथ पोल ये होगा पृथ्वी का, और इसका नॉर्थ पोल ये होगा और इसका साउथ पोल ये होगा चुंबक का। तो आप समझ गए होंगे कि कैसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, साउथ पोल पे जब जाएंगे तो वहाँ पे चुंबक का जो नॉर्थ पोल है वो एकदम ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाएगा, ज़्यादा खिंचा खिंचा हुआ चला जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, चुंबक यहाँ पे खड़ा हो जाएगा। या बल्कि यहाँ पे क्या है, पैरेलल है धरातल के, और जैसे जैसे हम इधर की ओर बढ़ते जाएंगे तो उसका जो नॉर्थ पोल है चुंबक का और जो पृथ्वी का साउथ पोल के बल के प्रभाव में उसके में ज़्यादा डिफ्लेक्ट आ जाएगा, यानी कि ज़्यादा खड़ा होता चला जाएगा वो। तो वही लिखा हुआ है, किसी स्थान पर पृथ्वी का जो संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज तल के साथ जितना कोण बनाता है उसे उस स्थान का क्या बोलते हैं, नमन कोण कहते हैं। फिर पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान कितना होता है, 90 डिग्री, क्योंकि वहां पे चुंबक खड़ा हो जाता है, तथा विषुवत रेखा पे ये पैरेलल रहता है, इसका मतलब 0 डिग्री रहेगा वहां पर। तो कभी भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि पृथ्वी के ध्रुवों पे जो है नमन कोण कितना होगा, और या फिर पूछ सकता है कि विषुवत रेखा पे नमन कोण कितना होगा। तो हमको पता होना चाहिए कि विषुवत रेखा पे 0 डिग्री होगा और ध्रुवों पे कितना होगा, 90 डिग्री। अब देख लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक को। तो क्षैतिज घटक मतलब हॉरिजॉन्टल। तो चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक क्या है, पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक, इसको एच से डिनोट करते हैं, अलग अलग स्थानों पर क्या होता है, अलग अलग होता है, परंतु इसका मान जो होता है लगभग कितना होता है, दशमलव चार गॉस। तो 0.4 गॉस, या फिर इसको हम टेस्ला में कन्वर्ट करेंगे कितना आ जाएगा, 0.4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला होता है। तो ये हो गया आपका चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक जो होते हैं। तो आपको इसके वैल्यू पता होना चाहिए, ये पूछ लेता है कभी-कभी।
फिर अगला देख लेते हैं, अगला आपको जो सिलेबस में दे रखा है वो अगला टॉपिक दे रखा था सोलर स्टॉर्म या फिर चुंबकीय तूफान भी बोलते हैं। तो इसको सोलर तूफान भी बोलते हैं, यानी सौर तूफान बोल सकते हैं, चुंबकीय तूफान बोल सकते हैं, दोनों के मतलब एक ही होता है। तो ये होता क्या है, देखिए आपको पता है जो सूर्य पे क्या है, संलयन की क्रिया होती है, नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूज़न वहाँ पे होता है। उससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा निकलती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, सूर्य में जो है उसकी वहाँ पे प्राकृतिक रूप से बहुत ज़्यादा मात्रा में जब ऊर्जा निकलती है तो उससे क्या होते हैं, वहाँ से जो है इतना ज़्यादा पावरफुल विंड निकलती है, जो चुंबकीय जिसको तूफान बोलते हैं, और वो जो है कि, बाहर निकलती है, इसके गुरुत्वाकर्षण से बाहर निकल आती है और जो है पूरे ब्रह्मांड में चारों तरफ ये फैल जाती हैं। चुंबकीय तूफान जो होते हैं, मैग्नेटिक जो स्टॉर्म होते हैं वो फैल जाते हैं। इससे होता क्या, मान लो कोई पृथ्वी आपके यहाँ पर है तो ये जो स्टॉर्म है पृथ्वी पर भी आएंगे, तो इससे क्या होगा, पृथ्वी पर जो है ये अपना इम्पैक्ट डालते हैं। और लेकिन पृथ्वी के पास क्या है, अपना खुद का क्या है, यहाँ पर है, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र है, जिससे क्या होता है, ये चुंबकीय क्षेत्र जो होता है वो कि जो यहाँ से आने वाले, जो सूर्य से आने वाले चुंबकीय तूफान यानी कि उसको बोलते हैं सोलर फ्लेयर बोल सकते हैं, सोलर स्टॉर्म बोल सकते हैं, तो इनसे क्या करती है, रक्षा करती है। क्योंकि ये चुंबकीय तूफान होते हैं, ये इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होते हैं इनको क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। इसीलिए जो है आपने सुना होगा जब सोलर स्टॉर्म आता है तो बोलते हैं कि सैटेलाइट जो है काम करना बंद कर सकते हैं, यानी कि टीवी वगैरह आपके चलने जो हैं वो बंद हो सकते हैं, या फिर रेडियो, यानी कि जो जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो जो MAGNETIC STORM होता है उससे क्या होता है, प्रभावित होता है। ग्रिड फेल हो सकती है, ये सब चीज़ें जो हैं इससे प्रभावित हो सकती हैं। लेकिन पृथ्वी का क्या है, अपना खुद का एक चुंबकीय क्षेत्र है जो इन सब चीज़ों को रोकता है। लेकिन अगर सोलर स्टॉर्म बहुत ही ज़्यादा प्रभावी मात्रा का बहुत ज़्यादा तेज है अगर, तो उससे जो है पृथ्वी के अंदर तक भी आ सकती हैं ये चुंबकीय तूफान की, चुंबकीय तूफान के जो कण हैं वो आ सकते हैं। इससे जो है पृथ्वी की जो सतह पे जो यानी कि जो पृथ्वी पर जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हैं उनके प्रभावित होने का खतरा बना रहता है। तो यही आपका चुंबकीय तूफान होता है। तो इससे भी क्वेश्चन लास्ट टाइम पूछा गया था एक बार कि सोलर सौर दमक क्या होता है, यानी कि सोलर फ्लेयर की बात कर रहा है वो, तो यही चुंबकीय तूफान ही होता है, वही सोलर फ्लेयर होता है। तो क्या होता है, सूर्य की सतह पर बड़े पैमाने के विस्फोट होते रहते हैं, जिसके दौरान कुछ हिस्से क्या है बेहद चमकीले प्रकाश के साथ असीम ऊर्जा छोड़ते हैं, यानी बहुत ज़्यादा एनर्जी वहाँ से रिलीज होती है, जिसे सन फ्लेयर कहा जाता है। सूर्य की सतह पर होने वाले इस विस्फोट से उसकी सतह से बड़ी मात्रा में क्या है, चुंबकीय ऊर्जा निकलती है, यानी जो सन फ्लेयर एक्टिविटी वहाँ पे हो रही है, विस्फोट हो रही है, ऊर्जा निकल रही है, वो क्या होती है, चुंबकीय ऊर्जा होती है और पूरे ब्रह्मांड में फैल जाते हैं, जिसे सौर तूफान कहा जाता है या फिर चुंबकीय तूफान भी बोल सकते हैं। इस ऊर्जा में क्या ज़बरदस्त न्यूक्लियर रेडिएशन होता है, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्शन चल रही है ना, वहाँ पे नाभिकीय संलयन की क्रिया हो रही है सूरज के ऊपर, तो वहाँ पे इससे क्या होता है, न्यूक्लियर रेडिएशन निकलता है, जो इसे सबसे ज़्यादा खतरनाक बनाता है, हमारे लिए जो है वो खतरनाक होता है। फिर क्या आगे है, सूर्य से जो निकलने वाले रेडिएशन से, जो सूर्य से निकलने वाला रेडिएशन है उससे पृथ्वी का जो है चुंबकीय क्षेत्र बचाता है हमको, हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, एक चादर की तरह समझिए वो लपेटा हुआ है पूरे पृथ्वी के आसपास उसके एटमॉस्फेयर में और चुंबकीय क्षेत्र, और वो हमें जो है इन तरह के जो रेडिएशन आ रहा है सूरज से उससे क्या है रोकता है। फिर क्या है, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र इन पार्टिकल्स को पृथ्वी सतह तक आने से रोकता है, किंतु अधिक तीव्र सौर तूफान के दौरान यह इस कवच को भेद देते हैं, यानी कि इतना ज़्यादा अगर स्ट्रांग होगा तूफान तो क्या है जो चुंबकीय क्षेत्र है पृथ्वी का वो उसको रोक नहीं पाएगा और वो कहाँ आ जाएगा, पृथ्वी पर आ जाएगा, जिससे पृथ्वी पर बड़ा असर होता है। तो समय समय पर आते रहते हैं और इससे पहले भी काफ़ी समय आ चुका है। तो क्या होता है ऐसे में जो पृथ्वी है, पृथ्वी के आसपास जो सैटेलाइट घूम रहे हैं यहाँ पर, तो ये क्या होते हैं, सूरज से आने वाले जो विंड स्टॉर्म होते हैं यानी MAGNETIC STORM होते हैं, इससे सैटेलाइट ये प्रभावित हो जाते हैं। अगर ये सैटेलाइट प्रभावित हो जाएंगे तो क्या जीपीएस हमारा इफेक्ट करेगा, और जीपीएस अगर इफेक्ट करेगा तो जो हवाई जहाज़ वगैरह उड़ते रहते हैं उनका फिर उनके रूट यानी कि उनके रास्ते में बाधा आती है, उनको ट्रैक नहीं कर पाते हैं हम। और फिर अन्य हो सकता है यानी कि जैसे ये सैटेलाइट का इस्तेमाल होता है, हम डीटीएच यानी कि जो डायरेक्ट टू होम सर्विस होती है, डीटीएच के माध्यम से जो हम टीवी प्रोग्राम देखते हैं तो वो भी प्रभावित होते हैं इससे हैं। और जो पृथ्वी पे अगर आते हैं तो यहाँ पे जो पृथ्वी पे जो ग्रिड हैं, ग्रिड जो पावर ग्रिड होती हैं वो भी जो है इनसे इम्पैक्ट पड़ता है और वो ब्लैकआउट हो सकता है, यानी कि पृथ्वी पर जो है लाइट की समस्या आ जाएगी वहाँ पे अगर ग्रिड जो है शट डाउन हो जाएगी तो। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये सारी चीज़ें किससे प्रभावित हो रही हैं, जो सौर तूफान है उससे। तो ये रहा आपका टॉपिक, आपका बहुत इंपॉर्टेंट था, समझना है इसमें कुछ और कुछ खास बातें हैं वो याद भी कर लेनी है और उनसे ही क्वेश्चन आ जाने हैं वहाँ पर। चलिए अब यहाँ पे इस टॉपिक यानी जो ये यूनिट दे रखी थी मैग्नेटिज्म, उससे संबंधित कुछ जो इसमें यूनिट वगैरह हैं वो देख लेते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं, अक्सर पूछा जाता है। तो पहली बात तो ये पूछा जा सकता है कि चुंबकीय क्षेत्र जो है चुंबकीय प्रेरण होता है और चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, तो इसको किससे डिनोट करते हैं, इसको बी से प्रदर्शित करते हैं और यह कैसी सदिश राशि है, तो सदिश राशि है और इसका जो मात्रक यानी यूनिट है वो क्या है, टेस्ला। तो ये पूछा भी गया था कि चुंबकीय फ्लक्स का चुंबकीय फ्लक्स का जो है घनत्व यानी चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक क्या है, तो टेस्ला हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र का पूछा जाए कि मात्रक क्या होता है तो टेस्ला हो जाएगा। चुंबकीय प्रेरण का पूछा जाएगा तो टेस्ला हो जाएगा। तो आपको याद रखना है। फिर दूसरा क्या है, चुंबकीय फ्लक्स अगर खाली पूछा जाए कि चुंबकीय फ्लक्स इसको किससे डिनोट करते हैं, फाई बी से डिनोट करते हैं। और यह कैसी राशि है, अदिश राशि है, यानी जिसकी दिशा नहीं होती है, तो ये अदिश राशि है और इसको जो है डिनोट करते हैं किससे, इसका मात्रक है वेबर।
और एक यहाँ पे एक और फैक्ट आप याद कर लो कि एक टेस्ला इक्वल टू कितना होता है, दस की घात चार गाउस। हालांकि पूछेगा नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए, अगर कभी भी पूछा जा सकता है कि एक टेस्ला जो है कितने गाउस के बराबर होता है, तो दस की घात चार गाउस के बराबर होता है। तो ये रहा आज का वीडियो, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर आपको समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और छत्तीसगढ़ ACF के पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। नंबर है double eight six zero double five eight five three zero. तो आपका जो आज जो है PHYSICS के जो है हमने सारे यूनिट को कवर कर लिया है जितना भी सिलेबस में दे रखा था, तो PHYSICS आपका आज ख़त्म हो गया है। अब इसके बाद जो है हम क्या करेंगे, जो PHYSICS से आए हुए क्वेश्चंस हैं और जिनके या फिर आने वाले क्वेश्चन जिनके आने की संभावना है क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। और ये प्रैक्टिस केवल जो है पेड ग्रुप में होगी। जिन लोगों ने अभी तक पेड ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो पेड ग्रुप ज्वाइन कर लें। और पेड ग्रुप से संबंधित जानकारी के लिए जो है इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो फिर हम यहीं पे ख़त्म करते हैं।